जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सिक्स। आप अपनी बुक से egg collector surprise वाली स्टोरी ओपन कर लीजिए। मेरे पास इसका न्यू एडिशन है इस बुक का, उस पर पेज नंबर डिफरेंट है। आप अपनी बुक्स के अकॉर्डिंग उसका पेज ओपन कर सकें जिनके पास दूसरा अपना पुराना एडिशन है। अच्छा जी, this happened in the eighteen sixties when egg collectors used to steal eggs from birds nest. ये वाक़या 1860 का है जब एग कलेक्टर्स जो था वो चोरी किया करता था। स्टील का मतलब लिख लें चोरी करना, क्योंकि मुख्तलिफ मीनिंग्स क्लास में पूछे जा सकते हैं आपसे। स्टील चोरी करने को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्टील। और ये भी पूछा जा सकता है स्टील की उर्दू क्या है? चोरी करना, चुराना। वो क्या चुराया करता था? एग्स को। और वो कहाँ से चुराता था? बर्ड्स के नेस्ट्स में से। Stealing birds eggs is now illegal in many parts of the world. अंडों, परिंदों के अंडों की जो चोरी है अब is now अब इलीगल है, यानी कि गैर कानूनी है। इलीगल गैर कानूनी है दुनिया के बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे ममालिक में कह लीजिए। अच्छा, ये स्टोरी नॉन फिक्शन है। The egg collector's surprise. The following text describes the experience of a man who was hunting for eagle's eggs. ये जो स्टोरी आपको बताने जा, जाने वाली है ये किसके बारे में बता रही है आपको? एक ऐसे इंसान का एक्सपीरियंस जो कि ईगल्स के एग्स के लिए शिकार कर रहा था। In the flood plains of the river Danube, a very large river in Europe. Europe का एक बहुत बड़ा दरिया है जिसका नाम है रिवर डेन्यूब, और और वहाँ के जो प्लेन्स हैं यानी कि मैदानी इलाके हैं उसके किनारे पे जो जितना भी प्लेन एरिया है वहाँ पे सैलाब आया हुआ था। वहाँ से वो ईगल्स के जो एग्स हैं वो, वो हंट करने की कोशिश कर रहा था। Flood plains of the river Danube, a very large river in Europe. The river floods the surrounding flat plains in the spring. साल में आम तौर पे स्प्रिंग के मौसम में रिवर जो था अपने आसपास के इलाकों के सराउंडिंग फ्लैट प्लेन्स, आसपास के जो बिल्कुल फ्लैट प्लेन्स हैं यानी कि जो पहाड़ी इलाके नहीं हैं बल्कि फ्लैट है, उन इलाकों में रिवर जो था सैलाब लेकर आता है। But the egg collector was looking for nests, लेकिन एग कलेक्टर जो था उसको तलाश थी किसकी? ऐसे नेस्ट्स की तलाश थी इन द ट्रीज़ जो दरख्तों पर हो, ऑन the islands उस आइलैंड्स पे, इन द रिवर, रिवर के दरमियान में जो आइलैंड्स हैं वहाँ पे जो दरख्त उगे हुए हैं उनके घोंसलों से वो अंडों की तलाश में निकला था। कौन भला?
Egg collector. अच्छा, after the floods had gone, ये ज़ाहिर सी बात है उसने सैलाब के पानी में तो कदम नहीं था रखना, जब सैलाब का पानी ख़त्म हो गया था, कम पड़ गया था, तब ही वो अपने शिकार पर निकला था। Read about the egg collector's experience. आइए चल के इसका एक्सपीरियंस पढ़ते हैं। Egg collector surprise. Two of my companions made a most unpleasant discovery. अच्छा, दोबारा से आप इसकी पिक्चर देख लें। आपकी जो दूसरी बुक है उसमें पिक्चर इसको ड्रा लेकिन ड्रा किया गया, लेकिन ये ज़्यादा इंटरेस्टिंग पिक्चर है, आप देख सकते हैं। अच्छा जी, आए वापस। Two of my companions made a most unpleasant discovery whilst eagle nesting on one of these islands. आपकी बुक में वर्डिंग चेंज हो सकती है, तो आप इसी वर्डिंग को फॉलो कर लें, यानी कि सिर्फ वीडियो की तरफ ध्यान रखें। जिनके पास पुरानी बुक है वो बुक बेशक ना ओपन करें। टू ऑफ my companions, मेरे दो जो पार्टनर्स थे, मेरे दो दोस्त साथी थे, कंपेनियंस दोस्त या साथी को कहते हैं, made a most unpleasant discovery, उन्होंने सबसे ज़्यादा नाखुशगवार दरियाफ्त की। विल्स्ट ईगल नेस्टिंग, जब वो ईगल की नेस्टिंग कर रहे थे, यानी कि उसका ईगल के घोंसलों को ढूंढ रहे थे, on one of these islands, in islands में से एक आइलैंड पे जब वो ईगल के घोंसलों को ढूंढ रहे थे, विल्स्ट जब के वो ढूंढ रहे थे, तो उन्होंने सबसे ज़्यादा नाखुशगवार दरियाफ्त की दो मेरे दोस्तों ने। They had climbed many trees, वो बहुत सारे दरख्तों पे चढ़े, विदाउट सक्सेस, बगैर किसी कामयाबी के, यानी कि बहुत सारे दरख्तों पे तो गए लेकिन उनको कामयाबी ना हुई। But at last they reach the top of top branches of a tree, लेकिन आखिरकार वो दरख्त, एक दरख्त की सबसे ऊपर वाली ब्रांचेस तक पहुंच के, from where they could see what looked like a nest at the top, जहां से उनको क्या दिखता है कि उसकी टॉप के ऊपर एक चीज़ नज़र तो आ रही थी जो कि बिल्कुल कैसी दिखती थी, like a nest, looked like a nest. One of the egg collectors stripped off his coat and climbed further up the tree. एक एग कलेक्टर्स ने अपने कोट को उतारा, स्ट्रिप ऑफ his coat यानी कि अपने कोट को उतारा, and climbed further up the tree, वो दरख्त पे मजीद ऊपर चढ़ा। When he reached what he thought was the nest, जब वो उस जगह तक पहुंचा जिसके बारे में वो ये सोच रहा था कि ये नेस्ट है, he was astonished. Astonished का मतलब है हैरान होना, ग्रेटली सरप्राइज होना। To find only a bundle of decaying rags, उसको एक किस चीज़ का बंडल नज़र आया, पुराने से उसको कपड़े नज़र आए, यानी कि ऐसे जैसे बिल्कुल ही रफ़ हालत में हो, बहुत पुराने ख़राब शुदा जो थे उसको कपड़े के पीसेस लटके हुए नज़र आए, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे।
ये रहे rags decaying rags with a shepherd's crook sticking out of them और उनमें से एक शेफर्ड क्रुक एक छड़ी जो थी भेड़ बकरियाँ चराने वाले के पास जो छड़ी होती है, उस तरह की छड़ी उनमें से स्टिकिंग आउट ऑफ देम उनके अंदर धुनसी हुई थी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसकी, ये यू शेप भी है, ये स्टिक की। Holding on to a secure branch एक मजबूत शाख को थामते हुए सिक्योर ब्रांच यानी कि ऐसी ब्रांच जो कि सिक्योर थी जिसके टूटने का ख़तरा नहीं था। अच्छा शेफर्ड क्रुक की डेफिनेशन यहाँ पे है is the stick which shepherd uses used it had a curved end which could be hooked around a shepherd's neck without hurting it इस चीज़ को क्लास में भी एक्सप्लेन किया गया था। He pulled aside the rags उसने एक कपड़ा सा हटाया एंड रिवील द स्केलेटन और रिवील का मतलब है किसी चीज़ का मंज़र आम पे आ जाना, सामने किसी सीक्रेट का भी ज़ाहिर हो जाना, कोई छुपी हुई चीज़ सामने आ जाए, उसको कहते हैं रिवील और उसने स्केलेटन को सामने ले आया और वो स्केलेटन किसी मैन का था, किसी एनिमल का नहीं था, बल्कि इंसान का ही था। The bone started to fall to the ground हड्डियाँ उसकी एकदम से नीचे गिरने लग गई। Following followed by the horrified egg collector और और हॉरिफाइड खौफ ज़दा हालत में खौफजदा हालत में एग कलेक्टर भी जो है वो भी साथ में नीचे गिर गया। He never stopped running वो उसने अपना दौड़ना बिल्कुल बंद ना किया। Until the river separated him जब तक कि दरिया ने उसको जुदा ना कर दिया फ्रॉम his गैस्टली डिस्कवरी उसकी इंतहाई भयानक किस्म की डिस्कवरी से जब तक दरिया ने उसको जुदा ना कर दिया, दरिया उसको दूर ना ले गया, तब तक वो उसने अपनी दौड़ जारी रखी। तो यहाँ पे स्टोरी एंड हो जाती है। Okay student thank you for watching.